Sahitya Nidhi में सुनिए समकालीन हिंदी कथा जगत में अपना एक विशेष स्थान रखने वाली लेखिका सिनीवाली शर्मा जी की लिखी हुई कहानी बंटवारा। वो कमरा आज खाली हो गया जहाँ 45 वर्षों तक आत्मा और शरीर साथ साथ रहे। यहीं से उनका संसार बना और बसा, पर आज ये कमरा खाली हो गया क्योंकि घर का बंटवारा हो गया, साथ ही पति पत्नी का भी। बालकृष्ण बाबू बड़े बेटे रमेश और सुभाषिणी छोटे बेटे सुदेश के साथ इसी घर में रहेंगे, पर अलग अलग। पति को गेस्ट रूम और पत्नी को स्टोर रूम मिला। दोनों साथ रहना चाहते थे, पर बेटों की मर्जी नहीं हुई और ना ही उन्होंने इसकी ज़रूरत समझी। कहा, हम एक को ही निभा पाएंगे। इस दलील के आगे भला वे अब क्या सफाई देते। इन्हें वस्तु मान लिया गया और वस्तुओं में तो संवेदनाएं होती नहीं। अब प्रत्यक्ष रूप से ये भी कह दिया गया कि वे घर के कामों की जिम्मेदारी उठाएं। बड़ी बहू ने बालकृष्ण बाबू को बच्चों को पढ़ाने, बाजार से सामान लाने, फूल सब्जी वगैरह की जिम्मेदारी दी। छोटी बहू ने सास से कहा, हम दोनों पति पत्नी नौकरी में हैं, सुबह जल्दी निकल जाते हैं, नौकरानी नहीं मिलने तक घर की जिम्मेदारी आप, खाना आप दोनों अपने अपने जगहों पर ही खाएंगे। कहीं ऐसा नहीं हो कि आपके साथ खाने पर हमें सुनने को मिले कि हम आपका ध्यान ठीक से नहीं रख रहे। घर में शांति चाहिए तो इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना ही पड़ता है। निर्णय हो गया, बंटवारा हो गया। जिस कमरे में ये दोनों रहते थे वो छोटी बहू के हिस्से में आया। अब वो इसी में रहेगी। घर का सबसे शानदार कमरा यही है। खाली करके इसकी रंगाई पुताई होगी। पुरानी यादों को झाड़ पोंछ कर हटा दिया जाएगा। छोटी बहू ने ऑफिस जाते जाते कहा, आने के बाद मैं आपकी ज़रूरत का सामान दे दूंगी, आप बेकार में परेशान मत होना। इतना कहकर बहू ने सामान इधर उधर करने की मनाही कर दी। उधर कमरे का सारा सामान बिखरा पड़ा था, जिनको कितने प्यार से संजोया था। धूल भरी तबिश अब उन पर अधिकार किए थी। जिंदगी का साथी अलग हो गया, अब आत्मा और शरीर अलग अलग रहेंगे। दोनों ठगे से अपनी बिखरी जिंदगी को देख रहे थे, कुछ नहीं बोल पा रहे थे। अंदर हाहाकार मचा हुआ था, बाहर खामोशी सिर झुकाए बैठी थी। सन्नाटा पसरा हुआ था, दोनों एक किनारे बैठे थे। पत्नी बोली, मन क्यों छोटा कर रहे हैं, ये तो दुनिया की रीत ही है, बंटवारा तो होता ही रहता है। पति का अब तक का आवेग फूट पड़ा। हाँ होता है, पर इस तरह कि हमें ही अलग कर दिया। हम पति पत्नी हैं, जीते जी हमें दुनिया अलग नहीं कर सकती, पर हमारे बच्चों ने ही हमें। फूट फूट कर बच्चों की तरह रोते हुए बोले, अगर हम बुढ़ापे के लिए कुछ बचा कर रखते तो आज। मेरी भी गलती है, बच्चों की खुशी दिन रात एक करके पूरी करते रहे। मैंने भी तो कभी नहीं कहा आपसे दो पैसे बचाने के लिए। बस बच्चों की खुशियां ही देखते रहे हम, और आज इन्होंने ही हमें। कहते कहते वो भी रो पड़ी।
अपनी आंखें पोंछते हुए सुभाषिणी बोली, देखिए आप ऐसे करेंगे तो मैं अपने आप को कैसे संभालूंगी। पत्नी का चेहरा देखकर उन्होंने किसी तरह अपने आंसू रोके। सोचा अब इन आंसुओं से रिश्ता बन ही गया है, इसकी ही सुन लूँ। अब तो सुभाषिणी की बातें सुनने को कम ही मिलेंगी। वो बिखरे सामानों को देखकर बोली, सोचती हूँ बहू के आने से पहले आपकी पसंद का एक दो सामान आपको दे दूँ, जैसे टेबल लैंप, वो राधा कृष्ण की मूर्ति आपके कमरे में लगा दूँ। हो सकता है कि ये सामान देना वो ज़रूरी नहीं समझे, पर आपके लिए तो ज़रूरी है। सोते वक्त पढ़े बिना तो आपको नींद नहीं आती और ये मूर्ति आप हमेशा अपने सामने रखना पसंद करते हैं। बालकृष्ण बाबू फीकी मुस्कुराहट लिए बोले, तुम इतना भी नहीं समझती, हमारा बंटवारा हो गया है। इन्हें अगर हमारी पसंद का ध्यान रहता ही तो ये दिन आता ही नहीं। जब सब कुछ लुट रहा हो तो तिनके पर क्या ध्यान देना, पर तिनके तिनके होकर बिखरना बड़ा दुखदाई होता है। याद है शादी के बाद तुमने मुझसे यही मांगा था कि जीते जी कभी अलग नहीं करना, पर अंतिम दिनों में ये वादा भी टूट चला। सुभाषिणी ने अपने आंसू पोंछते हुए कहा, देखिए इस तरह बैठे रहने से तो ये सब बेकार की बातें दिमाग में आएंगी। चलिए आपके कमरे की सफाई कर देती हूँ, बहुत दिनों से बंद पड़ा है। आपकी ज़रूरत का कुछ सामान जगह पर रख दूँगी, ढूंढने में दिक्कत नहीं होगी। आपको कुछ भी करने की आदत नहीं है ना? उन्होंने कहा, अब तक तो नहीं थी पर अब लग जाएगी। रोज़ तुम अपना काम छोड़कर तो आओगी नहीं सफाई करने। जी छोटा क्यों करते हैं, रहूँगी तो सामने ही। नहीं, सामने तो नहीं रहोगी, उधर कोने वाले कमरे में रहोगी, जिसका दरवाज़ा भी पीछे की तरफ खुलता है, ऊपर जाने का रास्ता भी उधर से ही है, तो फिर इधर तो कम ही आ पाओगी। मेरे कमरे से तो उधर दिखता भी नहीं है। हाँ, दिन में एक आध बार नज़र आओगी, अब साथ नहीं रहोगी, नज़र आओगी। ऐसा क्यों सोचते हैं, दोपहर में सब काम निपटा कर आपसे मिलने तो आऊँगी ही। आप बच्चों की पढ़ाई और बाज़ार का काम पूरा करके रखिएगा, फिर फुर्सत से बातें करेंगे। बालकृष्ण बाबू के चेहरे पर उदासी पसर गई। उस थोड़ी देर में क्या होगा, एक आध घंटे का समय। कहाँ हमारे लिए साल भी छोटे पड़ते गए, कहाँ ये एक आध घंटे। इतनी देर में मैं तुमसे क्या बातें करूँगी, फिर कितने घंटे बाद मिलोगी? पहले जब छोटी सी भी परेशानी होती तो मैं हमेशा बगल में तैयार रहता था, पर अब तो घर के काम और बहू के तानों को अकेले ही झेलना है। मैं कुछ कर नहीं पाऊँगा। अब तो अपने ही घर में अकेले हैं हम। उनकी व्याकुलता शायद दिन भी नहीं देख पा रहा था, इसीलिए शाम ढल गई। बहू ने ऑफिस से आने के बाद उनकी ज़रूरत का कुछ सामान उन्हें दे दिया। इसके साथ ही अलग गृहस्थी बसेगी, जहाँ ना गृहस्थ होगा ना गृहिणी। सुभाषिणी उन सामानों में से पति की ज़रूरत का सामान निकालने लगी। उसे अपनी फिक्र नहीं थी। देखिए ये टॉर्च रख लीजिए, आप रात में कई बार उठते हैं, पास में ही रखिएगा। ये चादर अधिक मुलायम है, ये भी रख देती हूँ। बालकृष्ण बाबू बस उसे देखते जा रहे थे। बिछावन भी लगा देती हूँ, और हाँ, चश्मा उस रैक पर पड़ा है, ध्यान से उठाइएगा कहीं गिर ना पड़े।
यह चश्मा तुम ही रख लो, जब से तुम्हारा चश्मा टूटा है बनवा भी नहीं पाया हूँ, तुम्हें भी तो ज़रूरत रहती है। मुझे कोई ज़रूरत नहीं, सुबह क्या मैं अखबार पढ़ती हूँ? वो समझ रहे थे सुभाषिणी अपनी ज़रूरतों को किस तरह छिपा लेती है। अच्छा ठीक है, सब समझ गया, अब चलो तुम्हारा कमरा भी ठीक कर देता हूँ। मेरे कमरे की सफाई क्या आप करेंगे? ये तो मेरा काम है। नहीं, देखूंगा, उसके दरवाजे तो ठीक हैं। सोने से पहले तुम दस बार उठकर दरवाज़ा देखती हो ठीक से बंद है या नहीं। तुम्हें चोरों का बड़ा डर रहता है। पत्नी सोच रही थी कि अब चोर क्या ले जाएंगे, एक अलगनी भी बना दूंगा कपड़े रखने के लिए। अपने घर में भी रहकर लगता है कि अपने घर से कितनी दूर आ गए हैं। उनकी नींद तो उनसे दूर उस कमरे में छूट गई है। कहने को तो कमरा इसी घर में है, लेकिन अब कितना दूर हो गया है। बालकृष्ण बाबू बच्चे की तरह फूट फूट कर रोने लगे, जैसे बच्चा अपनी माँ से पहली बार दूर होने पर रोता है। बच्चे के खामोश आंसू की आवाज़ माँ के कानों तक जाती है, पर वो कुछ नहीं कर पाती। विवश है अपने आंसुओं से ही उनके आंसुओं को पोंछने के लिए। बालकृष्ण बाबू की नज़र आंसू पोंछते हुए दवाई पर पड़ी। अरे ये तो सुभाषिणी की दवाई है, वो सोने के समय इसे खाती है, यहीं भूल गई। उन्होंने घड़ी की ओर देखा, रात के ग्यारह बज गए थे। वो दवाई लेकर अपने कमरे से बाहर निकले पर रुक गए। उन्हें याद आया, सुभाषिणी ने मना करते हुए कहा था, बहू पेटे हैं, पोते पोतियाँ भी बड़े हो गए हैं, जब तब नहीं आया करिए, सब क्या सोचेंगे, अच्छा नहीं लगता है। वैसे भी अब हमारे हंसने खेलने के दिन नहीं रहे। कितना समझाती है बच्चे की तरह, उसके सामने तो कभी कभी सच में बच्चा ही हो जाता हूँ। मन ही मन बोलने लगे। औरत के साथ कोई भी रिश्ता हो, धीरे धीरे वो माँ का ही रूप ले लेती है, पर वो ये नहीं सोचती कि मेरे ऊपर क्या बीत रही है, मुझे कैसा लग रहा है। बच्चे हमारी हंसी उड़ाएंगे क्योंकि हम प्रेम करते हैं, हमें ज़रूरत है एक दूसरे की। ईश्वर ने प्रेम को एक ही रूप में संसार में भेजा है, हमने उसे माँ, बच्चे, भाई बहन, पति पत्नी में बांटा है। जब तक प्रेम माँ, बच्चे, भाई बहन तक रहता है तो कितना पवित्र, कितना पूजनीय होता है। यही प्रेम जब पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका के पास जाता है तो संसार इसे इतना अपवित्र क्यों समझने लगता है? लगता है कि बुढ़ापा और पैसे की कमी आदमी को कोढ़ का रोग लगा देती है। सब उसे अछूत और बेकार समझकर दूर कर देते हैं। कहती है कि बच्चे बड़े हो गए हैं, पर यह नहीं सोचती कि हम उनके आगे कितने छोटे हो गए हैं। वो दवाई लेकर लौट गए। मैं जानता हूँ कि वो भी जगी होगी, पर नहीं जाऊँगा, उसने मना किया है। डबडबाई आंखों से चुपचाप बरामदे में बैठकर टूटता तारा देखने लगे। सुबह दोनों की आंखें लाल और सूजी हुई थीं। लगता है दोनों नहीं सोए हैं। सोते भी कैसे, रात तो उनके लिए होती है जिन्हें नींद आती है, इनके लिए तो अब रात नहीं होगी। दोपहर में पति का बुझा बुझा चेहरा देखकर सुभाषिणी का दिल रो पड़ा। बगल में बैठते हुए बोली, सुबह चाय पी थी? हम्म। तो फिर इतने परेशान क्यों हो? वो चुप रहे।
दोपहर हो गई है, मैं तो सारा काम निपटा कर आ गई, पर आपको अभी काम समझने में समय लगेगा। फूल, बच्चे, सब्जी सब धीरे धीरे संभाल ही लेंगे। पति के चेहरे पर दर्द भरी हंसी आ गई। बोले, अब भी उनकी ही बातें करती रहोगी? थोड़ा सा समय मिला है, वो भी उन्हें ही दे दो। इतना ही प्यार है तो यहाँ आना ही नहीं था, मैं अकेले ही ठीक हूँ। आप तो बुरा मान गए। जानती हूँ हमें और समय चाहिए। ऐसा करते हैं, जब आपको घर के पीछे वाली जगह पर सब्जी लगानी हो तो सुबह के समय ही लगाइएगा। मैं भी सब्जी काटने और चावल बीनने के लिए नीचे आ जाऊंगी। हमारा काम भी होता रहेगा और बातें भी हो जाएंगी। उस समय तो छोटी बहू और बेटा ऑफिस के लिए निकल जाते हैं, बड़ी बहू नहा धोकर पूजा करती है। बालकृष्ण बाबू सोच रहे थे, चाहे समय की तंगी हो या पैसे की, सुभाषिणी हमेशा कोई ना कोई रास्ता निकाल ही लेती है। इसी तरह दिन बीतने लगे। परिस्थितियों के नंगे बदन ने अब सामान्यता का हल्का सा कपड़ा पहन लिया। अब उन दोनों में थोड़ी बहुत परिवार की भी बातें होने लगी। धीरे धीरे होली भी परिस्थिति और समय पर रंग डालने करीब आने लगी। होली में रंग बिरंगे कपड़े ना हुए तो होली क्या हुई? अपनेपन का स्पर्श ही होली के रंगों में रंग भरती है। उन दोनों के बीच होली की बयार बही, बातें होने लगी। सुभाषिणी ने कहा, सुदेश ने तो बहू को होली में कपड़े के लिए चेक ही काट कर दे दिया है। कहा, अपनी पसंद से जो चाहो ले लेना। बिल्कुल ना समझ है, उपहार तो तभी अच्छे लगते हैं जब कोई अपनी पसंद से ला कर देता है। उपहार किसे कहते हैं ये हर कोई नहीं समझ सकता, वो तो उपहार को भी पैसों से तौलते हैं। पत्नी हंस पड़ी। मुझे भी तो तुम्हें एक साड़ी देनी चाहिए, कितने तक में हो जाएगी? साड़ी का मैं क्या करूँगी, बहुत है पास में। आपको तो महीने में दो हज़ार रुपये मिलते हैं जेब खर्च के लिए, आधी की तो दवाई ही आ जाती है, फिर मेरी ज़रूरत का भी कोई ना कोई सामान लाते रहते हैं। वैसे भी इस उम्र में नई साड़ी अच्छी नहीं लगती। बहू की बहुत सी साड़ियाँ वैसे ही पड़ी हैं, वो तो पहनती नहीं, उसी में से कुछ ले लूँगी। बालकृष्ण बाबू कुछ नहीं बोले, लेकिन उनकी आंखें झुक गईं। सुभाषिणी ने बात बदलते हुए कहा, आजकल बाजार से लौटने में बड़ी देर हो जाती है, थके थके से लगते हैं, सब्जी वाला थैला भारी हो जाता होगा, पैसे भी तो नहीं बचते होंगे कि आप रिक्शा कर सकें। अरे नहीं, इसी बहाने टहल भी लेता हूँ। बातचीत जब कभी भारी हो जाती है तो बातचीत ही उसे हल्का भी बना देती है। पत्नी पति को बातों से बहलाने की कोशिश कर रही थी। कौन कौन सा फूल लगाया है, एक दिन दोपहर में उधर ही बैठेंगे, देख भी लूँगी। नहीं, अभी तो तुम्हारे बैठने के लिए उसे सजा रहा हूँ, होली के करीब तैयार हो जाएगा तब ले चलूँगा। होली के नाम से तुम्हारा छेने वाले पुए का स्वाद मुंह में आता है, पर इस बार तो उसके बिना होली अधूरी रहेगी।
सुभाषिणी बालकृष्ण बाबू का चेहरा देखने लगी। जब बच्चों को ही पसंद नहीं तो बनेगी कैसे? कोई बात नहीं, जब तुम सामने रहोगी तो मेरी होली हो जाएगी। सुभाषिणी कुछ नहीं बोली, अपनी हथेलियों को देखती रही। इन्हीं हाथों से कितना स्वादिष्ट खाना बनाती थी। स्वाद उसके पति के चेहरे पर दिखता था, पर अब तो लगता है होटल में खाना बनाती न पसंद न नापसंद, ना ही तारीफ। होली का दिन आ गया, सभी रंग खेल रहे थे। सुभाषिणी सादे कपड़ों में जल्दी जल्दी खाना बना रही थी। उसे भी जाना था बाल कृष्ण बाबू से होली खेलने, रंगों की नहीं मन की। उसने वही छेने वाला पुआ बनाया था। बहू ने टोका, माँ जी ये तो हम लोग खाते नहीं, बेकार क्यों बनाया? सुभाषिणी ने झिझकते हुए सफाई दी, गलती से दूध में नींबू का रस गिर गया तो सोचा कि चलो पुआ ही बना लूँ, रंग खेलने वालों की टोली आएगी तो उसे खिला दूंगी। वही पुआ लेकर दोपहर में पति के पास आई। उस दिन बालकृष्ण बाबू बहुत खुश थे। चलो आज हम लोग इधर बैठकर बातें करेंगे, तुम्हारे लिए बड़ी मेहनत से सजाया है। तुम कहती थी ना फूल देखना है, चलो उधर ही चलते हैं। बोलते बोलते सुभाषिणी के हाथों पर नजर गई। अरे ये क्या लाई हो? कुछ नहीं, बस ऐसे ही। चलिए पहले फूल तो दिखाइए। आगे बढ़कर देखा तो चारों ओर फूल ही फूल खिले थे। लगा जैसे आकाश ने फूलों में रंग भरा हो, तभी तो वे इतने चमकीले और रंगीन दिख रहे थे। धरती फूल खिला सकती है, पर आकाश ही उसे इतना सुंदर बना सकता है, क्योंकि वो धरती से प्रेम करता है। सबसे आगे वाली क्यारी में सुर्ख लाल लाल फूल खिले थे। वे हवा के संग संग झूम रहे थे। लगता था कि वो उंगली पकड़कर बस रोक ही लेंगे। सुभाषिणी की मुस्कुराहट में लाल रंग घुल गया। बोली, मैं जानती थी कि जब आपके फूल खिलेंगे तो सबसे अधिक लाल रंग के ही फूल खिलेंगे। शादी के बाद शुरुआती दिनों में मैं लाल साड़ी में आपको बहुत सुंदर लगती थी ना, तभी तो आपको ये रंग ऐसा भाया कि आज तक रंगीन किए हुए हैं। इसके बगल में ये नीले फूल बड़े शौक हैं। इनके बीच ये उजले रंग के छींटे बड़े सुंदर दिखते हैं। ये पीला भी तो कुछ कम नहीं, सभी मेरी पसंद के हैं। बड़े सलीके से एक के बाद एक फूल। मेरी तरह इस बगिया को भी सुंदर सजाया है। बच्चे तो बड़े खुश होंगे। उनको तो पता नहीं, पर तुम्हारी खुशी देखकर मैं बहुत खुश हूँ। अब मुझे हर फूल में रंग नज़र आ रहा है। वहाँ फूलों के बीच हरी घास है, उसी पर बैठते हैं। बालकृष्ण बाबू सुभाषिणी के हाथ में कागज़ का पैकेट देखकर बोले, इसमें क्या है? कुछ नहीं, बस आपकी पसंद का छेने का पुआ। सुनकर खुशी तो हुई, पर उन्हें गुस्सा भी आया। पर ये बनाया कैसे? घर में किसी को तो पसंद नहीं है, सिर्फ मेरे लिए बनाई होगी। बहू से पूछा होगा, उसने तुम्हें झिड़का होगा, फिर भी तुम मेरे लिए बना कर ले आई, क्यों? सुभाषिणी उनके प्रेम में लिपटे गुस्से को समझ रही थी। नहीं, उससे पूछना कहाँ पड़ा, वो तो दूध में गलती से नींबू का रस गिर गया था, तो बस मैंने आपके लिए थोड़ा सा पुआ बना दिया, इसमें पूछना कैसा?
बालकृष्ण बाबू समझ रहे थे, इसने कैसे मेरे लिए पुआ बनाया होगा। आंखें भर आईं, ये पुआ नहीं प्रसाद हो गया। सुभाषिणी उनकी आंखों की भाषा समझ रही थी। आज होली है, आप रंग नहीं आंसुओं से मुझे भिगोएंगे। कागज़ की पुड़िया में थोड़ा सा अबीर लाई हूँ, आज के दिन सूने सूने अच्छे नहीं लगते, टीका लगा देती हूँ, आप भी मुझे छोटी सी बिंदी लगा दीजिए। सुहागिन हूँ, होली में बिना रंग अबीर के नहीं रहना चाहिए। पति ने शरारती मुस्कान के साथ कहा, तो तुम्हें क्या लगता है मैं आज के दिन तुम्हें सूना रहने दूंगा? जरा उधर चलो। बगिया के सामने से हटकर थोड़ी सी जगह थी जो बाहर से नहीं दिखती थी। हाथ पकड़कर वो सुभाषिणी को उधर ले आए। देखो, होली खेलने वालों की छोटी सी टोली है, एक एक रंग को बहुत मिन्नत करके यहाँ बुलाया है तुम्हारे लिए। आज तुम इन्हीं के साथ खेलो, मैं तुम्हें देखता रहूँगा। सामने एक बहुत बड़ा सा रंगीन फूल, होली के जितने रंग हो सकते हैं सबको अपने अंदर समेटे हुए। लगा होली खेलने वालों की पूरी टोली है इस एक फूल में। हवा में डोल रहे हैं लग रहा है, रंग बस छलक ही पड़ेगा। सुभाषिणी इस फूल को देखकर सुखद आश्चर्य से भर गई। वो फूलों के रंग में सराबोर हो रही थी। यही तो है होली, उमंगों की होली, रंगों की होली, प्रेम की होली। वो उसमें भीगती जा रही थी। इस रंग में तन नहीं मन भीगता है। ऐसी होली सामान्य मनुष्य नहीं खेल सकता, सिर्फ वही खेलते हैं जो प्रेम करते हैं, प्रेमी होते हैं। इसीलिए तो इस प्रेम को प्रकृति भी रंगने के लिए तैयार हो जाती है। शायद यही होली लीलाधर राधा के संग खेलते होंगे, आज रूप बदल कर यहाँ खेल रहे हैं। बालकृष्ण बाबू ने फूलों के पराग से सुभाषिणी को एक बिंदी लगा दी। यह पराग गुलाल की होली में पूर्णता ले आया। थोड़ी देर बाद उन्होंने देखा, देखो ठीक तुम्हारे आंचल की तरह ये फूल लहरा रहा है, पर अकेला फूल सूना आंचल सा लगता है। इसके बगल में छोटे छोटे फूलों वाला पौधा लगा दीजिए, भरा भरा लगेगा। नहीं, बस तुम्हारा आंचल ही मेरी आंखों को अच्छा लगता है। छोटे पौधे बहुत दुख देते हैं। रंगों की तरह दिन तो हमेशा रंगीन नहीं रहते। समय के साथ साथ होली का रंग उतरने लगा। सब कुछ फीका फीका सा, बुझा बुझा सा नजर आने लगा। आजकल बालकृष्ण बाबू भी कुछ ऐसे ही हो गए हैं। इनका रंग तो सुभाषिणी ही है। वो इधर कुछ दिनों से बीमार रहने लगी है। सुबह भी सब्जी लगाते हुए ध्यान उसी पर रहता है। कोई आहट होती है तो लगता है कि वो आ रही है, पर वो नहीं आती। उसका इंतज़ार करते करते कभी कभी देर भी हो जाती है। नहाना खाना भी देर से होने लगा है, लेकिन दोपहर में आती है ज़रूर नियम से। आज आई तो थकी लग रही थी। आते ही बालकृष्ण बाबू के बिछावन पर लेट गई। उन्होंने उसके सिर के नीचे तकिया लगा दिया। हाथ धीरे धीरे सहलाने लगे। बोले, बहुत थकी थकी सी लग रही हो, रात में फिर कुछ हुआ क्या? कुछ खास नहीं, वही पैर का पुराना दर्द। दवाई नहीं लगाई? दवाई ख़त्म हो गई है, मैं लाने के लिए आपको कहना भूल गई। तब तो बड़ा दर्द हुआ होगा, मेरे पास चली आती। जब बर्दाश्त नहीं हो रहा था तो सोचा कि आ जाऊं, लेकिन लगा कि आपकी नींद खराब हो जाएगी, ज़बरदस्ती मेरा पैर दबाने लगेंगे, अच्छा नहीं लगता ना, पति से भी कोई पैर दबवाता है।
अच्छा ये बताओ कि पति किसका हूँ? मेरे। तुम्हारा हूँ तो तुम्हारे पैर भी नहीं छू सकता। पैर क्या शरीर का अंग नहीं है? तुम्हारे पैर तो मुझे सबसे प्रिय हैं। इन्हीं से तो चलकर तुम मेरे पास आई थी। मैं तो कहता हूँ कि आज रात यहीं सो जाओ। ज़रूरत होगी तो आ जाऊँगी। बालकृष्ण बाबू पत्नी का हाथ अपने हाथों में लेते हुए बोले, तुम कहती हो हम दोनों प्रेम नहीं एक दूसरे की पूजा करते हैं। क्या यही पूजा है हमारी? हमारे भगवान तो हमारे आसपास रहते हैं, पर हम उन्हें जी भर देख भी नहीं सकते। इससे अच्छे तो मंदिर वाले भगवान हैं, कम से कम हम उन्हें जी भर देख तो सकते हैं। सुभाषिनी मुस्काई, आप भी अब तक नहीं समझ पाए हैं। हम दोनों अपना अपना काम करते हैं, पर हमारा ध्यान तो हर पल एक दूसरे में लगा रहता है। यही तो पूजा है। पूजा की इस परिभाषा पर बालकृष्ण बाबू अपलक सुभाषिनी को देखते रह गए। सोचा, अधिक पढ़ी लिखी नहीं है, पर इसकी बातों में कितनी गहराई है। बालकृष्ण बाबू पत्नी की अंगुली में पड़ी सोने की अंगूठी को धीरे धीरे घुमा रहे थे और बातें कर रहे थे। सुभाषिनी बोली, आपका मोतियाबिंद लगता है बढ़ गया है, समय पर ऑपरेशन नहीं कराएंगे तो दिक्कत होगी। जानता हूँ, पर बच्चों को इन सब बातों का ध्यान ही नहीं रहता है और इतने पैसे तो हमारे पास हैं नहीं। लंबी सांस लेते हुए बोले, अच्छा फिक्र मत करो, कोई ना कोई उपाय हो ही जाएगा। उपाय तो मेरी ही उंगली में है। मतलब तुम्हें क्या लगता है ये अंगूठी बेचकर मैं अपनी आंखें ठीक कराऊंगा? भावुक होते हुए बोले, अब कुछ भी नहीं बचा है तुम्हारे पास, बस यही एक अंगूठी है, बिना सोने की औरत अच्छी नहीं लगती। पर जब देखने वाली आंखें ही नहीं होंगी तो अच्छी क्या बुरी क्या। दोनों की आंखों में आंसू उतर आए। आपकी आंखें अमूल्य हैं मेरे लिए, इसी ने बताया है कि मैं कितनी सुंदर हूँ। इन आंखों के सहारे ही मैं प्रेम के गहरे सागर में उतरी। अगर इन्हें कुछ हो गया तो मेरी सुंदरता चली जाएगी, मेरा तो सागर ही सूख जाएगा। मेरे लिए इनका ख्याल रखिए। सुभाषिणी दिनों दिन कमज़ोर होती जा रही थी। किसी गंभीर बीमारी के लक्षण नहीं दिखाई दे रहे थे, इसलिए उस पर कोई ध्यान भी नहीं दे रहा था। सभी की ज़िंदगी चल रही थी, दौड़ रही थी, रुकी रह गई थी तो सिर्फ बालकृष्ण बाबू की ज़िंदगी। हमेशा उसी के बारे में सोचना, उसे जो बातें पसंद होती वही करना। कभी कभी बाजार से उसके लिए कांच की चूड़ियाँ ले आते, बगिया में जो फूल होते उनमें से सुभाषिनी की पसंद के फूल तोड़ लाते। दोपहर में जब वो आती तो तकिया के बगल में रख देते। वो चुपचाप देखती, महसूस करती और फिर आंखें बंद कर लेती। समय के पेड़ पर इनके प्रेम का फल पकने लगा। शायद फल गिरने का वक्त धीरे धीरे नज़दीक आ रहा था, तभी तो पेड़ की हर पत्ती उस फल को ऐसे चूमती दुलारती कि अब फिर कभी नहीं मिलेंगे। बालकृष्ण बाबू सुभाषिनी के पास बैठे थे। उनके चेहरे पर आते जाते भाव कभी पिता का रूप लेते तो कभी पुत्र, तो कभी मित्र का, तो कभी प्रेमी का। उनकी आंखें डबडबा जाती, पर अपनी आंखें पोंछ लेते। वो नहीं चाहते कि आंसू आकर सुभाषिनी के चेहरे को ओझल करें, पर आंसू है कि मानते नहीं। लगता है आज इनके भीतर सब कुछ खाली कर देंगे।
सुभाषिणी उनके आंसू देखकर टूटती जाती। इस हालत में भी वो उनका मन बहलाने की कोशिश करती, इधर उधर की कुछ बातें करती। बाल कृष्ण बाबू ऊपर से हंसते, लेकिन जब मन नहीं मानता तो बाहर जाकर रो लेते, पर जी खोल कर रो भी नहीं पाते। अंदर कमरे में सुभाषिणी जो है, उसे कैसे छोड़ दूं? फिर बगल में आकर बैठ जाते। आज सुभाषिणी की तबीयत अधिक खराब थी, पर बड़ा बेटा भी घर पर नहीं था, किसी काम से शहर से बाहर गया था। अगर होता तो डॉक्टर को बुलाने के लिए कहते। छोटा बेटा और बहू ऑफिस गए हुए थे, आने में अभी देर थी, बच्चे भी स्कूल में थे। ऐसे में अब वो क्या करें? तब तक बड़ी बहू आती दिखी। सोचा उसे बैठा कर डॉक्टर को बुला लाऊं, पर बहू तो आते ही बोली, बाबूजी अभी ट्रेन से मेरे पिताजी आ रहे हैं, वो तो है नहीं, आपको स्टेशन जाना होगा। पर मैं इस हालत में इसे छोड़कर कैसे जाऊं? इसकी तबीयत आज बहुत ख़राब है, बुखार से देह तप रहा है। बुखार ही तो है, मौसम बदल रहा है, आजकल तो ऐसा होता ही है। नहीं बहू, सिर्फ बुखार ही नहीं है, मुझे लगता है कि कोई और बात है। देखिए जो भी बात होगी देखा जाएगा, ट्रेन आधे घंटे में आ जाएगी। पिताजी को घर ढूंढने में दिक्कत होगी, स्टेशन पर कोई लेने नहीं आएगा तो उन्हें बुरा लगेगा। आप जल्दी ही लौट आएंगे, तब तक मैं इनके पास रहती हूँ। पिताजी के आने के बाद फिर डॉक्टर को बुला लेंगे। वे सोच रहे थे कि क्या बहू सुभाषिणी के टूटते सांसों की पहरेदारी कर पाएगी, हर धड़कन को समझा पाएगी? तुम थकी हो पर मेरे लिए चलती रहना। बेबसी लाचारी अपनों की आंखें भी नहीं पहचानती। बहू को जाते देखते रहे। क्या करूँ, तुम्हारी हालत क्या उसे नहीं दिखाई देती? मैं नहीं जाऊँगा। चले जाइए, नहीं तो फिर कोई झमेला कर देगी। तुम्हें कुछ हो गया तो? कुछ नहीं होगा। फिर भी आप जाइए, मैं कह रही हूँ ना। पर मन नहीं मानता। नहीं मानेंगे? तुम कहती हो तो, पर तुमसे दूर जाने का जी नहीं कर रहा, पता नहीं क्यों मन घबरा रहा है। जाना तो है ही, पर कुछ ऐसा देकर जाइए जिससे लगे कि आप मेरे आसपास ही हैं। तब तक के लिए तुम्हें क्या दूं, कुछ भी तो नहीं है मेरे पास, मेरा सब कुछ तुम्हारा ही तो है। हाँ, ये सांसें मेरी हैं, पर आधे पर तो तुम्हारा ही हक है। मेरे हिस्से की जो सांसें हैं उन्हें तुम रख लो, आने पर लूँगा। सुभाषिणी दर्द भरी मुस्कुराहट के साथ बोली, कहीं ऐसा ना हो कि मैं इसे लेकर ही चली जाऊं। मुझे भरोसा है तुम मेरी अमानत लेकर नहीं जाओगी, मेरा इंतज़ार करना हमेशा की तरह। कोशिश तो करूँगी, उसकी तो आदत है वर्षों की। बरस की बात मत करो, वो काफ़ी पीछे छूट गया है, अब तो हम पलों में बंध गए हैं। वो समय तो अपने साथ ना जाने क्या ले गया, हमारा सब कुछ। एक तुम्हें ही छोड़ा है, वो भी इस हाल में। कहीं तुम भी मुझे मत छोड़ देना, मैं मैं तो अकेला ही रह जाऊंगा, एकदम अकेला। वो फूट फूट कर रोने लगे। इससे अधिक करुणा तो बच्चों के रुदन में भी नहीं होती। सुभाषिणी हौले हौले उनके सिर पर हाथ फेरने लगी। थोड़ा संभल कर बोले, तुमने मेरा कहना कभी नहीं टाला है, इस बार भी ख्याल रखना। और क्या कहूँ, मैं अपनी सांसें तुम्हारे पास छोड़कर जा रहा हूँ।
बिना सांसों के वो पल कैसे कटे होंगे, इसकी कल्पना हर कोई नहीं कर सकता। बिना आत्मा के शरीर लिए बालकृष्ण बाबू अतिथि को साथ लेकर घर पहुँचे। गाड़ी रुकते बदहवास से बाहर निकले। वो अपनी सांसों को लेने जा रहे थे। बड़ी बेचैनी हो रही थी। इस बार उन्हें ऐसा लग रहा था कि सुभाषिणी उनका कहना नहीं मान पा रही है, इंतज़ार कर रही है, शायद आखिरी इंतज़ार, पर मैं उससे अपनी सांसें वापस नहीं लूँगा। सुभाषिणी इंतज़ार करते करते थक कर सो गई। परिवार वाले उसे घेर कर खड़े थे। जीते जी अकेली थी, पर जाने के बाद सबके बीच है। बालकृष्ण बाबू उसके हाथ पर सिर रखकर बच्चों की तरह रो रहे थे, पर इस बार सुभाषिणी हाथ नहीं फेर रही थी। अच्छा किया जो मेरी अमानत लेकर चली गई। वैसे भी तुम्हारे बिना अब ये सांसें मेरे पास कहाँ ठहरने वाले हैं। मैं भी पीछे पीछे आऊँगा, वहाँ भी तुम्हें अकेला कैसे छोड़ सकता हूँ। सुभाषिणी के बगल में लाल सुर्ख फूल पड़े हुए थे। अभी आपने सुनी सिनीवाली शर्मा जी की लिखी हुई कहानी बंटवारा।